jaymatadi guys, कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे, माता रानी सबको खुश रखें। सो गाइस, आज हमारा आगमन कहाँ पर हो रहा है, यानी रिद्धि सिद्धि की कोठी में हो रहा है। यानी हमारे हैं छठवें नंबर वाले भैया राम जी भैया, आप लोग अच्छे से जानते हैं रिद्धि सिद्धि के पापा को। तो यहाँ पर भैया भाभी रिद्धि सिद्धि मिष्ठी और इतना खुश हैं, और भैया भी हमारे बहुत खुश हैं, बोल रहे हैं दीदी फर्स्ट टाइम आप यहाँ पर आए हो। और यानी दो साल से ये कोठी बन गई थी, लेकिन हमारा जब भी आना हुआ है भैया भाभी यहाँ नहीं रहते थे, पीलीभीत में रहते थे, तो यहाँ हम जल्दी नहीं आ पाए हैं। भैया बोलते थे दीदी आप यहाँ कब आओगे, हमने कहा जब माता रानी की कृपा होगी तभी आएंगे। भैया भाभी इतना खुश हैं, भैया बोल रहे हैं कि दीदी चलिए पूरा मकान देखिए, और पेंटिंग वगैरह भी हो गई थी। भाभी ना भी गर्मी में आकर के यहीं पूरा एक डेढ़ महीना बच्चों को लेकर के रुकी हुई थी। और हमारी भाभी मतलब बहुत ही होशियार हैं, भाई दिल्ली की है ना, इसीलिए भाभी का कहना है कि दीदी खुद हमने नक्शा पास किया इस मकान का। और वाह, किचन देख करके तो मन खुश हो गया, कितनी मतलब हैवी किचन है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। सामने एकदम से खुला खुला सा नज़र आ रहा है और हमको भी इतनी खुशी। मैंने कहा भाभी आपने दो दो जगह ऐसी गृहस्थी इकट्ठा कर लिया है, यहाँ भी इकट्ठा किया वहाँ भी इकट्ठा किया। तो भाभी कह रहे सब बड़ों का आशीर्वाद है। ये बात बिल्कुल सत्य है, जहाँ पर अपने बड़ों का आशीर्वाद है वहाँ पर सब पूरा होता है। और इतना हैवी मकान है, घूम घूम करके भैया मतलब बेडरूम बेडरूम और स्टोर वगैरह, और एक रूम और इधर कर रखे हैं, और बाथरूम इतने हैवी हैवी हैं कि मतलब पाँच छः लोग बच्चे जा सकते हैं आराम से, स्नान ध्यान कर सकते हैं। घूमने के बाद ना, और हमको ना पूरा मतलब इतनी थकावट हो रही थी कि कल के ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि कुआं पूजन में और दीदी के यहाँ का आना, और ऐसे हम जूड़ादाई बने हुए हैं। अभी भी मतलब सुबह के वहाँ दीदी के यहाँ से जैसे निकले थे ना, हमने अपना चेहरा भी नहीं साफ़ किया था, जैसे थे वैसे ही टहल रहे हैं। और ये अपनों का जहाँ पर प्यार होता है ना, वहाँ पर ये नहीं देखा जाता है कि हम कैसे हैं कैसे नहीं हैं। हमारी भी कोई खुशी का ठिकाना नहीं था। सो गाइस, जैसे कि आज है देव उठनी एकादशी, तो एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी यूट्यूब फैमिली को, हमारी बहनों को। और ये वाली पूजा ना तो हमारी सासू माँ करती हैं, हम व्रत करते हैं, लेकिन पूजा पाठ ना ये वाली जैसे कि तुलसी मैया की पूजा है तो हमारी सासू माँ भी करती हैं और हम भी करते हैं। तो यहाँ पर भैया की कोठी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारा तो मन खुश हो गया। और इसके बाद बच्चों के साथ थोड़ी समय के लिए बैठते हैं। बच्चों के लिए भाभी दूध वगैरह गर्म कर रही हैं। और पिछले ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि हम लोग डिनर तो वंदना बहू के यहाँ से करके ही आए थे। बच्चों को सिर्फ भाभी दूध पिलाएंगी। यहाँ पर बच्चे मौज मस्ती में लगे हुए हैं। टीवी इन लोगों ने खोल लिया था, इसीलिए यहाँ की आवाज़ें आप लोगों को नहीं सुना सकते हैं। सो गाइस अब देखते हैं सुबह हम किन कामों में लग जाते हैं। तो यहाँ पर अपने लिए हम निकाल रहे थे सुबह के पहनने के लिए कपड़े, और हमारी दीदी ने यानी इस्ता भाभी के लिए भी साड़ी दिया था, तो बहुत ही सुंदर साड़ी है, सिल्क की है, भाभी को भी पसंद आई, तो वही भाभी हमको साड़ी दिखा रही थी। इसके बाद यहाँ पर किचन में भाभी हमारी लगी हुई हैं। देखिए पहले गरमा रही हैं पानी और इसके बाद सबके लिए बना रही हैं चाय। और भाभी वही बता रही हैं कि दीदी इस किचन में ना बिल्कुल ऊब भी नहीं लगती है, यानी सामने ना बिल्कुल विंडो खुली खुली सी है और एकदम से सामने से जैसे देखो ना खेत खरिहान दिख रहे हैं। और यहाँ पर भाभी ने आलू भी बॉयल कर लिया था, आलू मैश भी कर ली हैं। हम बोल रहे हैं सुबह से आप भाभी कितने बजे से लगे हो, तो कह रहे हैं दीदी आप ही से तो सीखे हैं, पाँच बजे से हम सुबह से लग गए यहाँ पर। रिद्धि सिद्धि आप लोगों से जय माता दी बोल रही हैं गाइस।
मिष्टू जॉनी जॉनी बोल दो good morning guys good morning guys.
अरे तो बोला बाबा मच्छर काट रहे हैं।
तुमको बहुत मच्छर काटनी है। ब्रश करनी थोड़ी ना बनाए।
चलिए ब्रश करिए, चलिए उठिए अनु,
ये हमाओ क्या
चलिए ब्रश करिए।
मैं ब्रश कर लूँ?
सब बच्चों को हमने जगा भी दिया, सबसे जय माता दी भी कर लिया। हम भी जल्दी कर लेते हैं ब्रश। और हम सूट तो एक भी नहीं लेकर के आए थे, लेकिन हाँ यहाँ पर हमने भाभी का सूट डाल लिया है, थोड़ी सी ढीला है लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो हम भी जल्दी करते हैं ब्रश। और कल के ब्लॉग में हमारी बहनों ने आप लोगों ने कमेंट किया था कि दीदी अंकरी क्या होता है, तो जैसे हम चूल्हे में रोटी बनाते हैं पानी लगा करके, तो अंकरी ना कंडी की मतलब आग को जलाया जाता है, जब आग अच्छे से हो जाती है ना तो पो पो करके डाला जाता है और वो सिर्फ कंडी के आग में अंकरी पकती हैं, उन्हीं को बोलते अंकरी। जैसे हाथ की पोई हुई रोटी होती ना, उसी तरह वो अंकरी दिखती हैं। लेकिन देखिए जब हम इस बार अपने ससुराल जाएंगे या मायके जाएंगे तो बनाएंगे अंकरी, आप लोगों के साथ ये रेसिपी हम ज़रूर शेयर करेंगे। तो यहाँ पर हमारी भाभी बच्चों के साथ मौज मस्ती कर रही हैं और सबको बोल रही हैं कि जल्दी ब्रश वगैरह करो, तुम लोगों का ना नाश्ता तैयार है। और मिष्ठू तो अपना नाश्ता कर रही हैं, देखिए कुछ ना कुछ अपना खाते रहते। और हमारी भाभी ना बच्चों का बहुत ही ध्यान देती हैं, मतलब छोटे छोटे तीन बच्चे हैं पर हमारी भाभी ना कैसे अपना खुद का भी ध्यान दे देती हैं और यूट्यूब में भी देखिए कितने अच्छे से ब्लॉग बना करके डालती हैं और बच्चों का भी कितना ध्यान देती हैं। तो ये ऐसे होना चाहिए, मतलब
तीनों बहनों को भाई चाहिए।
जाइए मनु नहाइए, आप भी नाश्ता करिए, मामी ने रेडी कर दिया ना आपके मनपसंद नाश्ता। क्यों मनु, क्या बनवाए हो मामी से?
टोस्ट खाने लगी। सैंडविच।
क्या बनवाया है?
सैंडविच।
अच्छा आलू वाला?
हाँ।
अरे वाह, सुबह से ही मामी ने आलू मैश करके रख दिया था। <laughs> हाँ। दीदी क्या खा रहे हो? मिष्टी आपको भी पसंद है?
आप भी पूजा करने जा रहे हैं, चलिए हम भी कर लेते हैं, पूजा पहले कर लेते हैं।
हाँ। फूल लिया।
सो गाइज़ हम चल रहे हैं बाहर के गार्डन में और यहाँ पर कंडेल का पेड़ भी लगा हुआ है। तो भाभी जी हमारी फूल भी तोड़ रही हैं और हम भाभी से बोल रहे हैं कि भाभी नहाने से पहले आप फूल तोड़ लिया करिए। तो भाभी कह रहे हैं दीदी कभी याद रहता है कभी नहीं याद रहता। जब याद रहता है कुछ ऐसा होता है ना, हमारी भाभी ना शुरू से मतलब पूजा पाठ ज़्यादा नहीं करती थी, लेकिन हमारे भैया बहुत पूजा करते हैं। तो भैया जी से ना हमारी भाभी जी भी सीख ली हैं पूजा करना।
हाँ ठीक है। हाँ ये मिर्च की चटनी है।
मौसी बोलोगी बुआ है, इनको समोसे बहुत पसंद।
हम चल रहा हूँ दीदी आरटीजीएस करना है।
अरे बैठो,
अरे बैठ जाओ दो मिनट बैठो।
समोसे तुम लोगों को बहुत पसंद है।
अब एक समूह बा बनत ही समोसा बनत कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
ओ लो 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 ओ लो
रिद्धि आपको समो सिद्धि आपको समोसे बहुत पसंद है।
भैया मैं छुट्टी पर हूँ मैं सर रविवार को ड्यूटी भी कर रहा हूँ अपने घर आया हूँ पाँच सौ किलोमीटर दूर।
ये कितनी जल्दी दौड़ के आई है गोदी में, देखा? आप चाचू को पहचानते हो?
कौन है चच्चू आई है क्या?
हैं?
प्यारी कर दो चच्चू को।
हाँ। किससे?
इधर इधर इधर।
इधर भी कर दो।
हाँ हाँ, कितनी जल्दी, कितनी जल्दी गोदी में आई है।
नहीं मैं अभी किसी से कोई बात नहीं कर रहा हूँ मैं पाँच सौ किलोमीटर दूर हूँ अब मैं छुट्टी
मनु समोसे टेस्टी हैं यहाँ के?
क्या खाओगे क्या खाओगे मिष्टू?
हमारे यहाँ के समोसे हैं, आपके लखनऊ के नहीं हैं, ठीक है?
मिष्टू तुम क्या खाओगे? तुम क्या?
गाइस देखिए हमारे लखन जी भैया भोले बाबा की पूजा पाठ करके आ गए और गौरव अभी सुबह सुबह हो आए हैं और हमको ना सुबह से चार बार फ़ोन कर चुके कि दीदी जल्दी आइए, पार्थिव पूजन यहाँ करते हैं।
तुम्हारे सब काम पूरी कर वॉशिंग मशीन नहीं लगाई हो उसकी बात।
तो अभी सिर्फ हम यहाँ से भाभी के यहाँ से चाय पी करके जा रहे हैं, पहले वहाँ भोले बाबा की पूजा करेंगे। और अच्छा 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 बन गया सब।
भरता रोटी दाल चावल सब बन गया है चूल्हा की रोटी है। हाँ।
<laughs> आज हम लोग ना बहुत ही लेट सो करके जगे हैं क्योंकि इतनी थकावट हो रही थी।
थोड़ा सा खा
लखन जी भैया चाय नहीं लोगे?
हाँ हाँ हम कुछ ना खाऊं दीदी।
ले लो। सो गाइस आप लोग भी लीजिए चाय पीजिए, हम भी जा रहे हैं चाय पीने।
तो फिर तुम जाओ। नहीं अभी
इसके बाद हमारा भ्रमण शुरू हो जाएगा। हम पहले जाएंगे पूनम भाभी के यहाँ, इसके बाद जाएंगे अपनी गुड़िया भाभी के यहाँ यानी खुशी जस्सी के यहाँ। तो जल्दी चाय पी करके पहले अब हमको ना, अब मनु अभी तक स्नान ध्यान नहीं कुछ किए हैं। जाइए मनु स्नान करिए। रिद्धि सिद्धि समोसे टेस्टी थे? टेस्टी थे समोसे? सिद्धि आपको बहुत समोसे पसंद है? रिद्धि आपको नहीं पसंद है?
चलो गए क्या?
नहीं पसंद है?
मैं पानी लेने गई थी।
मिष्टी आपको भी नहीं पसंद है समोसे?
कहाँ गए? भेज दिया लखन जी को दीदी देखने।
कितनी प्यारी लग रही है। अभी भाभी ने इनको नहलाया नहीं क्योंकि ठंडा मौसम हो रहा है ना।
मुझे भी पानी
सुबह सुबह हमने कहा इनको न नहलाइए, इनको कहीं पूजा करने नहीं जाना है।
चच्चू के पानी तो
नहीं करेगा बैठो मिस्टू तुम खाओ।
भाई को भी कहीं जाना है तो वही अपना जल्दी जल्दी नाश्ता पहले कर रहे हैं। लो टीवी ओ क्या हो गया, लाइट गई क्या?
हाँ नहीं आ जाएगा।
अच्छा इन्वर्टर की लाइट है।
हाँ इन्वर्टर से।
हाँ वो तो आएगा।
फ़र्स्ट टाइम है हम भाई के यहाँ रुके हुए हैं, क्योंकि जब भी आते थे ना भैया लोग ना वहाँ पीलीभीत में रहते थे तो यहाँ रुक ही नहीं पाते थे भाई। कल से भैया भाभी इतना खुश हैं। और कल है हमारी मिष्टी का मुंडन। क्यों मिष्टी?
मिष्टी।
कल आपके बाल निकल जाएँगे? हैं?
कल मिष्टी टक्कू टक्कू हो जाएगी है ना मिठू? टक्कू टक्कू।
अब हम चल रहे हैं अपने लखन जी भैया के यहाँ, जो हमारे हैं सातवें नंबर वाले भैया जी। तो हम आ गए हैं यहाँ पर ना देखिए अमरूद के पेड़ देख करके हमारा मन खुश हो जाता है। इस समय ना छोटे छोटे अमरूद लगे हुए हैं, ज़्यादा पके नहीं हैं। और अब चलते हैं ऊपर के हॉल में, जहाँ पर हमारे बैठे हुए हैं भोले बाबा। हमारी भाभी जी इंतज़ार कर रही हैं। तो यहाँ पर देखिए पार्थिव पूजन भैया और भाभी बच्चों ने सभी ने कर लिया था। बच्चे गए हैं पूजा करने के बाद स्कूल और यहाँ का टाइम भी बहुत ही सही है। हमारे भैया जी ना चार बजे से ही सबको जगा देते हैं, बच्चे लग जाते हैं पूजा पाठ में और हमारी भाभी जी लगी हुई किचन में। तो कह रही हैं कि दीदी यहाँ पर हमने चोखा बना लिया है और देखिए भाभी यहाँ पर क्या क्या तैयारी करें। भाभी बोल रही हैं, दीदी अभी यहाँ की वीडियो ना शूट करिए, हमारा किचन ना बहुत ही मैसी मैसी दिख रहा है। तो हमारे लिए भाभी पीस रही हैं, वो नमक मिर्चे वाला यानी मसाला पीस रही हैं। कह रहे दीदी चना की बहुरी में खाइए। सो गाइस खुला खुला यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगता है। चारों तरफ़ ना इस समय हरियाली दिख रही है। तो ये देखिए, ये है सूखा भुना हुआ चना और मसाला। वो आ गए हैं छत में। हमारी भाभी जी ना यहाँ पर चूल्हे में आग भी जला ली हैं, जा रही हैं। हाथ से पानी लगा करके ना रोटियाँ पोएँगी। बच्चे अभी तक स्कूल से नहीं आए हैं, वो लोग भी ना आते ही होंगे स्कूल से। तो गरम गरम रोटी ना ये वाली सही रहती है, हाथ की पोई हुई। बातें भी करते जा रहे हैं और ठंडा मौसम भी है बढ़िया। चारों तरफ़ का ना छत का आनंद भी लेते जा रहे हैं। और अभी ना यहाँ से यानी भोजन करने के बाद ना हम जाएँगे खुशी जस्सी के यहाँ। और ये सामने दिख रहा है खुशी जस्सी का वहाँ पर मकान। चारों तरफ़ ना यहाँ भाभी के देखिए इस समय ना धान हमारे यहाँ खेतों में लगा हुआ है। और यहाँ भी जितने भी प्लॉट वगैरह है ना, सब प्लॉटिंग हो रही है। अब हर जगह ना यहाँ पर मकान ही मकान बन जाएँगे। आपकी काफ़ी सहेलियाँ भाभी यहाँ पर हो जाएँगी। <laughs> जब चारों तरफ़ मकान बन जाएँगे, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। पूरी ठंडी में आप ऐसे ही बड़े चूल्हे में रोटी बनाया करेंगे।
आप बनेंगी दीदी।
इस बार ना जब बच्चों की छुट्टी होगी ना तो हम आ जाएँगे। पूरा पंद्रह बीस दिन यहाँ आएँगे।
आप कहाँ आती?
इस बार कोशिश करेंगे, हम रानी दोनों लोग आएँगे, बड़ी वाली दीदी को भी ले आएँगे। तीनों बहनें रहेंगे आपके यहाँ, परेशान न होइए। बढ़िया शाम को आग जलाया करेंगे बाहर गेट के पास, तापा करेंगे, शाम को वहीं बना लिया करेंगे, दोपहर में यहाँ छत।
और यहीं पे बढ़िया छत है मैं। उतने है एक जीना नीचे से उतरना है एक जीना ऊपर
अभी की हमारी बातें चल रही हैं। हमारी भाभी ना, पूनम भाभी काम करने में ना बहुत ही आगे हैं। इनके अंदर ना बिल्कुल आलस नहीं है, पूरा दिन अपना खुदुर बुदुर वाले काम करती रहती हैं। तीनों बच्चे आ गए गाइस स्कूल से, सौम्या, श्रेया, ऋषि। क्यों ऋषि? अब मनु भैया को पूछ रहे हैं, मनु भैया गए हैं खुशी जस्सी के यहाँ।
हैं? बुलाएं? अभी हम बुला रहे थे कि मामी बना रही हैं रोटी बढ़िया चूल्हे में, तो आओ मनु खाना खा लो, भोजन कर लो, लेकिन मनु आ ही नहीं रहे हैं। मनु कह रहे हैं हमको नहीं भोजन करना। <laughs> भोजन सब लोग बोलते हैं कि खाना मत बोला करिए, भोजन बोला करिए। <laughs>
पापा जी कहाँ हैं?
चलो ड्रेस वगैरह उतारो।
हाँ।
दाल गरम कर लो। सब सब खाना उठा के लाओ। असम में एक मिनट बेटा हरी मिर्च काट के उस डिब्बिया में पापा की चूरन वाली डिब्बिया में नमक रखा तो मिला।
तो हमारी भाभी जी ने काफ़ी रोटियां बना लिया है, हाथ में पानी लगा करके पो करके। और आप लोग भी आ जाइए, सब लोग छत में मनाते हैं पिकनिक। और यहाँ पर काफ़ी आइटम भाभी ने जो बनाया था, तीनों बच्चे ना इतनी होशियार हैं, किचन से पूरा आइटम ले आए हैं और हम सबके लिए लगा रहे हैं यहाँ पर थाली। सो गाइज आप लोग भी आ जाइए, भोजन रेडी है। और देखिए हरा मिर्चा भी, यानी इसमें ना भाभी मसाला भर करके मिर्चे का अचार भी बनाई है। तो ये सब पकवान देख करके ना मुंह में पानी आ गया। सो गाइस इस ब्लॉग का एंड कर रहे हैं। जय माता दी गाइस।